ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं अभिलाषा शुक्ला। और अब पेश हैं आज के मुख्य समाचार। प्रदेश में जुआ सट्टा के ऑनलाइन कारोबार पर लगाम लगाने के लिए सख्त नियम और कानून बनाए जाएंगे। कांग्रेस को चुनावी वायदों की याद दिलाने आज भाजपा द्वारा महासमुंद में निकाली गई गंगाजल कलश यात्रा। रायपुर के इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय परिसर में चौदह से अट्ठारह अक्टूबर तक अंतर्राष्ट्रीय कृषि मेला आयोजित किया जाएगा। और प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी कल सुबह ग्यारह बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के लोगों के साथ अपने विचार साझा करेंगे। अब समाचार विस्तार से। छत्तीसगढ़ में जुआ सट्टा के ऑनलाइन कारोबार पर लगाम लगाने के लिए सख्त नियम और कानून बनाए जाएंगे। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने प्रदेश में जुआ और सट्टे के विविध स्वरूपों और प्लेटफॉर्म पर रोक लगाने के लिए पुलिस महानिदेशक अशोक जुनेजा को कड़े कदम उठाने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा कि ऑनलाइन संचालित हो रहे जुआ और सट्टा के खिलाफ कोई विधिक प्रावधान तथा स्पष्ट कार्रवाई की प्रक्रिया नहीं होने से इन पर प्रभावी रूप से रोक नहीं लगाई जा पा रही है। इसे देखते हुए मुख्यमंत्री ने विधिक प्रावधानों और प्रक्रियाओं का प्रारूप जल्द तैयार करने के लिए कहा है। राज्यपाल अनुसुईया उइके अपने कोंडागांव प्रवास के दौरान कल एकल अभियान परिचय और सम्मान समारोह में शामिल हुईं। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि एकल अभियान से जुड़े लोगों के द्वारा बिना साधन सुविधाओं के गांव गांव में शिक्षा के साथ संस्कृति, परंपराओं और राष्ट्रीयता की जो प्रेरणा लोगों को प्रदान की जा रही है, वो सराहनीय है। इस दौरान उन्होंने शिल्प नगरी का अवलोकन किया और शिल्पकारों से मुलाकात की। साथ ही उन्होंने अपने गोद लिए ग्राम लंजोड़ा के आश्रित गांव सल्फीपदर का भी दौरा किया। इस दौरान उन्होंने बताया कि लंजोड़ा और सल्फीपदर गांवों को मिलाकर महात्मा गांधी ग्रामीण उद्योग पार्क की स्थापना की जा रही है, जिसके लिए दो करोड़ रूपए की सहायता राज्य शासन द्वारा प्रस्तावित की गई है। उन्होंने कहा कि यहां पर की जा रही काली मिर्च की खेती से न केवल ग्रामीणों को रोजगार मिला है, बल्कि गांव की अर्थव्यवस्था भी मजबूत हो रही है। राज्यपाल ने वन सुरक्षा के क्षेत्र में महिलाओं द्वारा की जा रही पहल की भी सराहना की। कांग्रेस को चुनावी वायदों की याद दिलाने आज भाजपा द्वारा महासमुंद विधानसभा क्षेत्र में गंगाजल कलश यात्रा निकाली गई। इसके तहत महासमुंद विधानसभा के दो सौ चौंसठ बूथों के भाजपा कार्यकर्ता आज कलश यात्रा निकालकर विधायक विनोद चंद्राकर के निवास पहुंचे और उन्हें गंगाजल सौंपा। ये मुहिम चरणबद्ध रूप से जिले के चारों विधानसभा क्षेत्रों में चलाई जा रही है। इससे पहले कचहरी चौक में भाजपा की आमसभा हुई, जिसे भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह तथा सांसद चुन्नीलाल साहू ने संबोधित किया। डॉक्टर सिंह ने अपने संबोधन में कांग्रेस सरकार पर वादाखिलाफी का आरोप लगाया। उन्होंने इस आंदोलन का दूसरे जिलों में भी विस्तार करने की बात कही।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिवस के उपलक्ष्य में भाजपा महिला मोर्चा रायपुर शहर द्वारा सेवा पखवाड़ा कार्यक्रम के तहत पार्टी के सभी सोलह मंडलों में जल संरक्षण और पानी बचाव को लेकर कार्यक्रम आयोजित किया गया। वहीं जन जागरण अभियान चलाने के साथ ही निबंध, पेंटिंग और रंगोली प्रतियोगिता भी आयोजित की गई, जिसमें बच्चों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। वहीं मुंगेली में भाजपा महिला मोर्चा पथरिया मंडल द्वारा सरस्वती शिशु मंदिर में जल संरक्षण जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस मौके पर विभिन्न प्रतियोगिताओं का आयोजन हुआ। इस बीच सक्ती जिले के चंद्रपुर इलाके में स्थित हरदी गांव में सेवा पखवाड़े के तहत स्वच्छता अभियान चलाया गया। इसमें भाजपा की पूर्व प्रत्याशी संयोगिता सिंह जुबेर के साथ ही बड़ी संख्या में महिलाएं शामिल हुईं। भारतीय जनता पार्टी के नेता शिवरीनारायण द्विवेदी ने आम आदमी पार्टी का दामन थाम लिया है। आज नई दिल्ली में उन्होंने पार्टी के छत्तीसगढ़ प्रदेश प्रभारी गोपाल राय की मौजूदगी में आम आदमी पार्टी की सदस्यता ली। वहीं बीजापुर में करीब 125 युवाओं ने भाजपा में प्रवेश किया है। प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव, नेता प्रतिपक्ष नारायण चंदेल सहित अनेक वरिष्ठ भाजपा नेताओं की मौजूदगी में इन युवाओं ने पार्टी की सदस्यता ग्रहण की। इससे पहले प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव के बीजापुर पहुंचने पर नेलसनार और भैरमगढ़ में उनका स्वागत किया गया। कार्यकर्ताओं ने इस अवसर पर बाइक रैली भी निकाली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल 25 सितंबर सुबह 11 बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के लोगों के साथ अपने विचार साझा करेंगे। ये कार्यक्रम आकाशवाणी और दूरदर्शन के समूचे नेटवर्क पर प्रसारित होगा। आकाशवाणी समाचार की वेबसाइट और news on AIR mobile app पर भी ये कार्यक्रम उपलब्ध रहेगा। आकाशवाणी समाचार, दूरदर्शन समाचार, प्रधानमंत्री कार्यालय तथा सूचना और प्रसारण मंत्रालय के यूट्यूब चैनल्स पर भी कार्यक्रम सीधा प्रसारित होगा। आकाशवाणी से हिन्दी प्रसारण के तुरंत बाद मन की बात कार्यक्रम का क्षेत्रीय भाषाओं में प्रसारण किया जाएगा। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। अभी वक्त है एक छोटे से विराम का। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। रायपुर के इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय परिसर में आगामी 14 से 18 अक्टूबर तक अंतर्राष्ट्रीय कृषि मेला आयोजित किया जाएगा। कृषि मंत्री रविन्द्र चौबे ने बताया कि पांच दिवसीय मेले के दौरान कृषि की उन्नत तकनीक का प्रशिक्षण किसानों को दिया जाएगा। साथ ही उन्हें उन्नत फसलों और कृषि के आधुनिक मशीनीकरण की भी जानकारी दी जाएगी। धमतरी जिले के कुरूद ब्लॉक के मड़ेली गांव में इन दिनों डायरिया का प्रकोप देखा जा रहा है। सौ से अधिक ग्रामीण इसकी चपेट में आ गए हैं। कल एक बच्ची की मौत होने का मामला भी सामने आया है। धमतरी के मुख्य चिकित्सा और स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर डीके तुर्रे के अनुसार फिलहाल गांव में स्थिति नियंत्रण में है और दवा का वितरण किया जा रहा है। गांव में शिविर लगाकर पीड़ितों का इलाज भी किया जा रहा है। इधर बीजापुर जिले में अलग अलग बीमारियों से उनतालीस आदिवासियों की कथित मौत के मामले की जांच के लिए स्वास्थ्य विभाग का अमला बीजापुर नारायणपुर जिले के सीमावर्ती गांव में पहुंच गया है।
श्रोताओं, आकाशवाणी केंद्र रायपुर से हर रविवार को प्रसारित किए जाने वाले समसामयिक विषयों पर आधारित कार्यक्रम बातों बातों में इस बार प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान के साथ साथ टीबी से बचाव के बारे में और अधिक जानकारी देने के लिए रायपुर के जिला क्षय नियंत्रण केंद्र की चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर नमिता साहू से ली गई भेंटवार्ता प्रसारित की जाएगी। इसका प्रसारण आकाशवाणी केंद्र रायपुर से कल 25 सितंबर को सुबह साढ़े नौ बजे से किया जाएगा। इसे छत्तीसगढ़ स्थित आकाशवाणी के सभी केंद्र रिले करेंगे। श्रोताओं, आकाशवाणी के रायपुर केंद्र द्वारा कल शाम छह बजकर तीस मिनट से छह बजकर पैंतीस मिनट तक जिले की चिट्ठी कार्यक्रम का प्रसारण किया जाएगा। समाचार एकांश के इस कार्यक्रम को छत्तीसगढ़ स्थित आकाशवाणी के सभी केंद्र रिले करेंगे। इस बार के अंक में कोरबा जिले की गतिविधियों के बारे में जानकारी दी जाएगी। राजधानी रायपुर में करीब दो साल बाद आगामी 26 सितंबर से 30 सिटी बसें सड़कों पर फिर से दौड़ने लगेंगी। कलेक्टर डॉक्टर सर्वेश्वर नरेंद्र भूरे और महापौर एजाज ढेबर इन बसों को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। सिटी बस विभाग के कार्यपालन अभियंता बद्री चंद्राकर ने बताया कि पैंसठ सिटी बसों में से तीस बसों का संचालन परसों से शुरू हो रहा है। बाकी बसों का संचालन चरणबद्ध तरीके से शुरू किया जाएगा। अब कुछ अन्य खबरें संक्षिप्त में। एकात्म मानववाद के प्रवर्तक पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती पर कल रायपुर शहर में अनेक कार्यक्रमों का आयोजन किया जाएगा। नगर निगम और संस्कृति विभाग द्वारा तेलीबांधा स्थित उनकी प्रतिमा के समक्ष पुष्पांजलि कार्यक्रम आयोजित किया गया है। राज्यपाल अनुसुईया उइके ने पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती पर उन्हें नमन किया है। उच्च शिक्षा विभाग ने राज्य के सभी विश्वविद्यालयों और महाविद्यालयों में दाखिला लेने की तारीख बढ़ाकर तीस सितंबर कर दी है। इसके लिए छात्रों को संबंधित विश्वविद्यालयों के कुलपति से अनुमति लेनी होगी। छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग द्वारा भृत्य परीक्षा कल 25 सितंबर को प्रदेश के 28 परीक्षा केंद्रों में आयोजित की जाएगी। इस परीक्षा के लिए दो लाख पच्चीस हजार से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन दिए हैं। बिलासपुर जिले में तय सीमा से अधिक ध्वनि में डीजे बजाने वाले वाहनों के खिलाफ परिवहन अधिनियम के तहत कड़ी कार्रवाई की जाएगी। इस संबंध में आरटीओ ने आदेश जारी कर दिया है। इसके लिए चार अधिकारियों की ड्यूटी भी लगाई गई है। विभिन्न योजनाओं की आठ सौ सड़सठ लाख रूपए की राशि को फर्जी तरीके से व्यक्तिगत खाते में भुगतान कर वित्तीय अनियमितता बरतने के आरोप में राज्य शासन ने बलरामपुर जिले के रामानुजगंज में पदस्थ प्रभारी कार्यपालन अभियंता संजय कुमार ग्रायकर को निलंबित कर दिया है। जशपुर के जिला रोजगार केंद्र द्वारा 26 सितंबर को प्लेसमेंट कैंप का आयोजन किया जाएगा। बस्तर जिला मुख्यालय जगदलपुर के पास आसना गांव में स्थित बादल अकादमी में जिला स्तरीय आदिवासी नृत्य प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। इसमें जिले के सभी विकासखंडों से दो दो नृत्य दलों ने प्रस्तुति दी।
सट्टा पट्टी और ऑनलाइन सट्टा के खिलाफ कार्रवाई करते हुए दुर्ग पुलिस के साथ एंटी क्राइम और साइबर यूनिट ने कई जगहों पर दबिश देकर 21 सटोरियों के खिलाफ कार्रवाई की है। दुर्ग जिले में भिलाई सोमनी मार्ग पर आज ट्रक की ठोकर से दोपहिया सवार एक युवती की मौके पर ही मौत हो गई। घटना से नाराज ग्रामीणों ने मार्ग पर भारी वाहनों की आवाजाही रोकने की मांग को लेकर चक्काजाम भी किया। मुंगेली जिले के तुलसाघाट गांव में एक युवक पर पेट्रोल डालकर आग लगाने के आरोप में पुलिस ने दो लोगों को गिरफ्तार किया है। गंभीर रूप से झुलसे युवक की अस्पताल में इलाज के दौरान मौत हो गई। और राजनांदगांव जिले के अंबागढ़ चौकी में शिवनाथ नदी एनीकट पर नहाने के दौरान बह गए एक युवक का शव आज तीसरे दिन पांगरी गांव के पास बरामद कर लिया गया। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रदेश में जुआ सट्टा के ऑनलाइन कारोबार पर लगाम लगाने के लिए सख्त नियम और कानून बनाए जाएंगे। कांग्रेस को चुनावी वायदों की याद दिलाने आज भाजपा द्वारा महासमुंद में निकाली गई गंगाजल कलश यात्रा। रायपुर के इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय परिसर में 14 से 18 अक्टूबर तक अंतर्राष्ट्रीय कृषि मेला आयोजित किया जाएगा। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल सुबह 11 बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के लोगों के साथ अपने विचार साझा करेंगे। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।